Hello friends, welcome to my channel my little one India. मेरा नाम है महिमा। गर्भावस्था में अगर आपका वज़न तेज़ी से बढ़ रहा है तो आपके मन में सवाल ज़रूर उठता होगा कि यह आपके और आपके बेबी के लिए नुकसानदायक तो नहीं। तो यह सच है। अगर तेज़ी से बढ़ रहा है वज़न तो आपको बहुत सारी जटिलताओं का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि शुगर की प्रॉब्लम हो सकती है, रक्त के थक्के बन सकते हैं, सिजेरियन डिलीवरी हो सकती है, उससे भी ज़्यादा तो गर्भपात का खतरा बहुत बढ़ जाता है। उक्त रक्तचाप यानी हाई ब्लड प्रेशर की भी प्रॉब्लम आ सकती है, कमर में दर्द बना रह सकता है और आपको अधिक प्रसव पीड़ा का भी अनुभव करना पड़ सकता है। प्रेगनेंसी में वज़न बढ़ना सामान्य होता है, लेकिन अगर आपका वज़न ज़्यादा बढ़ रहा है तो इसे कम करने के लिए डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, अन्यथा आपको जटिलताओं का सामना करना पड़ सकता है। अब सवाल उठता ये है कि प्रेगनेंसी में वज़न नियंत्रित करने के क्या तरीके हैं। वज़न को नियंत्रित करने के लिए कोई भी तरीका अपनाने से पहले आप अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर कर लें। आप घर में थोड़ा-थोड़ा खाएं। प्रेगनेंसी में महिलाओं को एक साथ अधिक भोजन करने से बचना चाहिए, बल्कि दिन में छः से सात बार वो खाना खाएं, पर थोड़ा-थोड़ा खाएं। आप तरल पदार्थों का उपयोग ज़्यादा करें। प्रेगनेंसी में वजन पर काबू पाने के लिए गर्भवती महिलाओं को खूब तरल पदार्थ लेने चाहिए। इसके लिए उन्हें दिन में आठ से दस ग्लास पानी और तीन से चार ग्लास फलों का जूस पीना चाहिए। भरपूर प्रोटीन लें। ऐसी अवस्था में प्रेग्नेंट महिलाओं को भरपूर प्रोटीन की ज़रूरत होती है। इसके लिए उन्हें अपने डाइट में मछली, अंडा, दूध, फल आदि शामिल करना चाहिए। आपको व्यायाम भी बहुत ज़रूरी है। प्रेगनेंसी की शुरुआत से ही गर्भवती महिलाओं को हल्का-फुल्का व्यायाम करने की आदत डाल लेनी चाहिए। इससे आपका वजन नियंत्रित रहता है। कभी भूख बढ़ाने की कोशिश ना करें। आमतौर पे गर्भावस्था में कुछ महिलाएं अधिक खाने के बाद भी अपनी भूख बढ़ाने की कोशिश करती हैं, लेकिन अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो आपको अपनी भूख को बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। फास्ट फूड से बचें। गर्भावस्था में महिलाओं को फास्ट फूड जैसे बर्गर, पिज़्ज़ा, सैंडविच इत्यादि से दूर रहना चाहिए। इन्हें नज़रअंदाज करना चाहिए, क्योंकि इसको खाने से उनके और उनके बच्चे पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा और ऐसी कैलोरी का कोई फ़ायदा नहीं होगा। डाइट ना करें। यदि गर्भवती महिलाएं वजन को कम करने के लिए डाइटिंग करने लगेंगी तो यह उनके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। ऐसे में उन्हें डाइटिंग नहीं करनी चाहिए। कोई भी नुस्खा अपनाने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही उस चीज़ को अपनाना चाहिए। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें। Thank you.